बिना हक का भी जब लेने का मन हो वहां महाभारत की शुरुआत होती है, और अपने हक का भी जब छोड़ देने का मन हो वहां रामायण की शुरुआत होती है। देश विदेश में बैठे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं मोहित Kamal Shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 31 मई के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करते हैं सबसे पहले आज के पंचांग से। तारीख 31 मई 2024 है और दिन शुक्रवार का है। आज के विशेष उपाय में आपको बता रहा हूं कि घर में पड़ी पीली सरसों जो है वो आपके कितनी काम आ सकती है। उससे कुछ ऐसे उपाय किए जा सकते हैं जिससे घर में बरकत हो, दुश्मन हट जाए। इसके लिए इस एपिसोड के अंत तक जरूर बने रहिएगा। बात करते हैं पंचांग की तो संवत 2081 का ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष चल रहा है। अष्टमी तिथि रहेगी सुबह नौ बज के अड़तीस मिनट तक, जिसके पश्चात नवमी तिथि आरंभ होगी। शतभिषा नक्षत्र सुबह छह बज के चौदह मिनट तक है, जिसके पश्चात उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र आरंभ होगा और कुंभ राशि में चंद्रमा विराजमान रहेंगे रात के ग्यारह बज के दस मिनट तक, जिसके पश्चात वो मीन राशि में प्रवेश करेंगे। बात की जाए राहुकाल की तो आज के दिन सुबह के साढ़े दस बजे से लेके बारह बजे तक राहुकाल का समय है और शुभ चौघड़िया मुहूर्त दिन में दो बार प्राप्त होगा। सबसे पहले सात बज के बीस मिनट से दस बज के बीस मिनट तक और फिर से बारह बज के एक मिनट से एक बज के बीस मिनट तक। आज के दिन उत्तर दिशा में यात्रा करना सुखद और शुभ साबित होगा, पर पश्चिम दिशा और नैऋत्य दिशा में अगर आप यात्रा कर रहे हैं तो इस बात का अवश्य ही ध्यान दीजिएगा कि यात्रा शुरू करने से पहले आप जौ का उपयोग अवश्य करें। फिर बात करते हैं सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। तो गज केसरी योग, सुनफा योग, वैशी योग, धन योग, असत्यवादी योग और पराक्रम योग, इन सभी राजयोगों का आपको साथ मिलने वाला है। अगर आप अपने लिए कुंडली विश्लेषण करवाना चाहते हैं, कुछ सवालों का जवाब चाहते हैं, जैसे कि नौकरी करते हैं, अगर बिजनेस करना शुरू करना चाहते हैं तो क्या बिजनेस किया जा सकता है, कौन सी फील्ड आपके लिए प्रॉफिटेबल होगी, अगर आप स्टूडेंट हैं तो आने वाले समय में किस स्ट्रीम में जाना आपके लिए बेहतर सिद्ध होगा, आपके फ्यूचर कोर्स ऑफ एंडेवर्स के लिए आपको क्या चूज करना चाहिए है, आपकी शादी कब होगी, आपका लाइफ पार्टनर कैसा होगा, आपके जन्म स्थान से किस दिशा में आपका जीवन साथी होगा, इन सभी सवालों के जवाब आपको मिल सकते हैं कुंडली विश्लेषण द्वारा। पर अगर आप कुंडली विश्लेषण करवाना चाहते हैं, टेलीफोनिक कंसल्टेंसी चाहते हैं, तो इन नंबर्स पे संपर्क करके आप अपने लिए और अपने परिवारजन के लिए आप टेलीफोनिक कंसल्टेंसी का अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। आइए बात करते हैं आज के राशिफल की और सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की।
तो आपके लिए राशि भाव से इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा विराजमान है, अधिमित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी टू डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन ये हंड्रेड परसेंट पॉजिटिविटी की बनाता है। ऐसे में लक का सपोर्ट मिलना, खासतौर पे कोई भी अगर लीगल मैटर में आप अटके हैं तो इस समय में ये मैटर के अंदर आपको सफलता मिल सकती है, आपके हित में इसका निर्णय लिया जा सकता है। जीवन में सातों ही सुखों की प्राप्ति इस समय में देखने को मिलेगी, तो वहीं पे प्रमोशन के चांसेस इस समय में बनते नजर आएंगे। यहाँ पे जो भी आप प्रयास करने वाले, चाहे वो कमाई के लिए हो, रिश्तों को बेहतर बनाने के लिए हो, या तो फिर घर के अंदर कोई मांगलिक कार्य होने वाला है उसके लिए आप इस समय में प्रयास कर रहे हैं या मेहनत कर रहे हैं, तो वहां पे आपको सफलता अवश्य मिलने वाली है। यहां पर जो एस्ट्रोलॉजी सीख रहे हैं, जो वास्तु सीख रहे हैं, तो आपके लिए भी बहुत बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल सिचुएशन देखने को मिलेगी कि इस समय में प्रैक्टिकल एक्सपोजर मिलना, उसमें अप्रिसिएशन मिलना आपको देखने को मिल सकता है। सोशल मीडिया के द्वारा इस समय में कोई भी आप काम करते हैं तो बहुत अच्छा एक्सपोजर आपको यहां पे देखने को मिलेगा। व्यापार में भी शानदार ग्रोथ के साथ में नौकरी पेशा लोग जो हैं वो इस समय में लास्ट लेग जो है अपनी मेहनत का वो करते नजर आ सकते हैं महीने के लिए। और यहां पर आपके लिए भाग्य का साथ मिलने के कारण काफी ज्यादा यहां तरक्की देखने को मिलेगी। यही बात की जाए यंगस्टर्स की, तो यंगस्टर्स के लिए भी सिचुएशन बहुत ज़्यादा सुखद है। अगर आप कोई भी एग्जाम देने वाले हैं या ये कहा जाए कोई कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो इस समय में बहुत अच्छे से आप पढ़ेंगे भी, अपना एग्जाम भी दे पाएंगे। तो वहीं पे अगर कोई मॉक टेस्ट पेपर देने वाले हैं तो वहां पे अपने आप को प्रूव करने के लिए आपको समय मिलने वाला है। यहां पे अपने आप को बहुत अच्छे से आप दूसरों से आगे कर सकेंगे। बात की जाए गृहिणी की, होम मेकर्स की, हाउस वाइफ्स की, तो आपके लिए सिचुएशन बहुत अच्छी है कि इस समय में कोई ना कोई तरीके से फायदा कहा जाए या कोई गिफ्ट कहे जाए, उपहार कहे जाए, आपको मिल सकते हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए व्हाइट कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सात। फिर बात करते हैं वृषभ राशि की, तो आपके लिए टेंथ हाउस में चंद्रमा है, साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में 18 डॉट्स हैं। 90% सिचुएशन यहाँ पे पॉजिटिव है। चाहे करियर की ग्रोथ कही जाए, व्यापार में शानदार कमाई कही जाए, जो भी काम करते हैं उसके अंदर सफलता कही जाए, इस समय में अवश्य ही आपको देखने को मिलेंगी। नए कामों की शुरुआत से इस समय में आपको बहुत ही ज्यादा एनर्जी भी मिलेगी, तो वहीं पे जो पर्सपेक्टिव है आपका अपने काम के लिए वो भी बदलता हुआ नजर आने वाला है। ऐसे समय में बड़े लोगों की गिनती में आप भी आ सकते हैं। यहाँ पे चाहे पारिवारिक तौर की बात की जाए या फिर दाम्पत्य जीवन की बात कही जाए, तो ये काफी ज्यादा सुखद आपके लिए नजर आने वाले हैं। जो इतने समय से परेशानी चल रही थी, मन मुटाव था, कहा सुनी चल रही थी, उससे फाइनली कुछ हद तक यहाँ पे सुधार देखने को मिल सकता है। मैं कहूंगा और ज्यादा सुधार संभव है अगर आप अपनी तरफ से प्रयास करें, अपने आप को फ्लेक्सिबल बनाए रखें तो। ऐसे समय में जो घर के बड़े बुजुर्ग हैं, ये कहें जाए मुखिया जो हैं, हेड जो है फैमिली के, आप इस समय में अपने आप को डोमिनेशन में लेके आ सकते हैं। ये कहा जाए जो आप बात कहते थे, लोग अक्सर उसको अनसुना कर रहे थे या फिर किसी तरीके से बात नहीं मान रहे थे, तो इस समय में थोड़ा और ज़्यादा कड़क होकर के अगर अपनी बात रखी जाए तो आपको देखने को मिलेगा कि अपने आप ही हर कोई लाइन में आ जाएगा।
सेटिस्फैक्शन कहा जाए, सक्सेस कही जाए, कॉन्फिडेंस कहा जाए, ये सभी चीजें इस समय में आपके पाले में आने वाली हैं, जो कि आपके दिन को बहुत ज्यादा सुखद जरूर बनाएंगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। फिर बात करते हैं मिथुन राशि की, तो आपके लिए चंद्रमा है नाइन्थ हाउस में, क्षेम तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स होने के कारण आज के दिन 75% सपोर्ट तो मिल रहा है और ये सपोर्ट जो है ये बहुत शानदार कल के दिन आपको देखने को मिलेगा जब पॉजिटिविटी में कन्वर्ट होगा, चंद्रमा आपके लिए टेंथ हाउस में प्रवेश करेंगे। पर आज के दिन ये समय जो है, इस समय के अंदर थोड़ा सा अपने आप को समझाना है, अपने आप को रिकैलिब्रेट करना है, क्योंकि काफी चीजों को लेकर के आप दबाव में हैं, डर रहे हैं या कोई चीज करना चाहते हैं पर उससे पीछे हट रहे हैं क्योंकि मन के अंदर उस चीज को लेके कॉन्फिडेंस नहीं है। इससे अब यह कहा जाए कि उन चीजों को छोड़ करके, उस डर को छोड़ करके आगे कूद करके देखिए, अपने आप एक के बाद में एक आपका कदम आगे बढ़ता जाएगा। जो परेशानी थी उससे इस समय में आपको कोई भी परेशान या ये कहा जाए स्ट्रेस देखने को नहीं मिलेगा। बस इस बात का जरूर ध्यान रखना है व्यापारी वर्ग को कि जो कमाई हो रही है ऐसे समय में अनएक्सपेक्टेड खर्चे आपके सामने आ सकते हैं, फिर वो चाहे घर परिवार को लेके हो, अपने बिजनेस को लेके हो, तो उसको लेकर के फिर भी यहाँ पे चिंताग्रस्त आप नजर आ सकते हैं। और उससे यहाँ पे फाइट करने का एक ही तरीका होगा कि थोड़ा प्रैक्टिकल होकर के चीज़ों का एक्सपेंसेस को थोड़ा डीले करने की कोशिश अवश्य करनी होगी। यहाँ पे छोटा सा एक उपाय कर सकते हैं, महिला हैं, शाम के समय में आप अपने घर के लिए, अपने परिवार के लिए खीर जरूर बना सकती हैं। और अगर आप पुरुष हैं तो इस बात का जरूर ध्यान दीजिएगा कि आज के दिन अगर हो सकता है शक्कर हो, चावल हो, तो इसका किसी भी गरीब को आप दान कर दीजिएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। फिर बात करते हैं कर्क राशि की, तो आपके लिए चंद्रमा आ चुके हैं एट्थ हाउस में और ये एट्थ हाउस में चंद्रमा आज रात तक रहने वाले हैं, जिसके पश्चात वो नाइन्थ हाउस में प्रस्थान करेंगे। पर फिर भी सिचुएशन ओवरऑल आपके लिए देखी जाए तो 70% सपोर्ट की बनी रहेगी, क्योंकि मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स जो है वो 70% सपोर्ट देंगे। पर यहां पे ये कहा जाए विनाश काले विपरीत बुद्धि, वही यहां पे सबसे ज्यादा देखने को मिलने वाली है, क्योंकि जिससे बहुत ज्यादा लगाव हो उससे आज के दिन वापस वो रेसिप्रोकेट ना हो, जिससे प्रेम करते हैं उससे रेसिप्रोकेशन ना हो, तो दिल जो है वो मायूस सा बन सकता है। गुस्सा कहें, आवेश कहें, क्रोध कहें, यही चीजें इस समय पे आप पर हावी रहने वाली हैं। अपनी फ्रस्ट्रेशन को जाहिर कैसे करेंगे? घर परिवार के ऊपर गुस्सा करेंगे, बच्चों को डांटेंगे या फिर अपना जो स्टाफ है उसके साथ में दुर्व्यवहार करेंगे, और यही चीजें इस समय में आपके लिए बड़ी परेशानी क्रिएट करने वाली हैं। यह कहा जाए कि स्टाफ की शॉर्टेज वैसे ही चल रही है, उसमें स्टाफ पे गुस्सा कर दिया तो वो चल करके घर पे निकाल गए, और ऐसे समय में शॉर्टेज ऑफ स्टाफ के कारण परेशानी आपको खुद को उठानी पड़ सकती है कि खुद को ही हर काम करना पड़े।
वहीं पे घर परिवार पे गुस्सा दिखाने के कारण इस समय में देखने को मिलेगा कि जिस पे गुस्सा निकाल रहे हैं उसकी तबीयत खराब हो जाए या फिर किसी तरीके से वो परेशान ज्यादा हो जाए और कुछ गलत कदम उठा ले तो उससे भी परेशानी आप ही को उठानी पड़ेगी। तो इसके लिए बहुत सोच समझ करके इस समय में अपना गुस्सा जो है उसको डायरेक्ट करना है। यहाँ पे जो यंगस्टर्स हैं, खास तौर पे अगर आप स्टूडेंट्स हैं तो आपको इस बात का जरूर ध्यान देना होगा कि यहाँ पर गलत इल्जाम आप पर लगाए जा सकते हैं। क्लास में थे, क्लास में किसी और ने कुछ गलत किया, इल्जाम आपके ऊपर है। यह कहा जाए टीचर किसी और को मारनी चाहिए थी उनकी गलतियों के लिए, पर क्योंकि आप वहां पे हाजिर थे तो इसके कारण सारा का सारा वो जो इल्जाम है वो आपके ऊपर आ जाएगा, जिसके कारण कोई डिसिप्लिनरी एक्शन हो तो वो भी आपके खिलाफ इस समय में गलती से ही ले लिया जा सकता है। यहां पे जो नौकरी पेशा लोग हैं, खास तौर पे आपको बहुत ज्यादा संभल करके रहना है। मैं ये कहूंगा कि नौकरी से निकाले जाने तक की नौबत आपके सामने आ सकती है, सिर्फ इस कारण से कि आप मुंहफट बहुत ज्यादा हैं। जो है दिल में वो सामने कह देते हैं, किसी का विरोध है तो सामने कर देते हैं। और यहाँ पे यही परेशानी है कि विरोध करना तो था पर सोच समझ के सही समय पे करना था और गलत समय का चयन कर आप विरोध कर बैठे और यहाँ पे अपनी नौकरी गंवा बैठ सकते हैं। तो इसके लिए बहुत ज्यादा आपको शांत रह करके अपनी बातों को कहने की जरूरत है। ऐसे समय में घर की जो महिलाएं हैं, खास तौर पे आपको कहूंगा कि किचन में काम करते समय कुछ ज्यादा चौकन्ना रहिएगा। आपकी छोटी सी गलती कहें या ये कहें कि स्प्लिट सेकंड डिसीजन के कारण आपको यहां पे चोटिल होना पड़ सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। फिर बात करते हैं सिंह राशि की। सेवेंथ हाउस में चंद्रमा आ चुके हैं, वध तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन 80% पॉजिटिव थी और ये 80% पॉजिटिविटी आज आज ही मिल रही है। ये इस कारण मैं कह रहा हूं कि रात को ग्यारह बज के दस मिनट पर एट्थ हाउस में चंद्रमा चले जाएंगे, जिसके कारण फिर सिचुएशन आपके लिए यहां पे 27% ही सपोर्टिव रहेगी। ऐसे समय में आज का दिन जो है सही से प्लान करके समझ करके आपको आगे बढ़ाना है। खाने पीने को लेके जहां पे शिकायत नहीं हो रही थी, अब जाकर के यहां पर इस बात को लेकर के चिंता ज्यादा होगी कि बिना बात के खर्चे हो गए, या फिर यह कहा जाए दूसरों को शो ऑफ करने के चक्कर में आपने खुद के पैरों पे कुल्हाड़ी मार दी। यहां पर दाम्पत्य जीवन की बात की जाए तो वहां पे भी जो विचार विमर्श कर रहे थे या ये कहा जाए कोई डिस्कशन चल रहा था, ये डिस्कशन खत्म करके ही उठना है। अगर इसको डीले कर दिया, बाद में करने की कोशिश की तो मान करके चलिए कि हार आपको झेलनी पड़ सकती है। जो आप समझाना चाहते थे वो समझना ही उल्टा पड़ जाएगा। जो आप सीधे तौर पे कह रहे थे वही अब आप पे उल्टा पड़ने वाला है। और घर परिवार वाले भी इस समय में आपके खिलाफ हो सकते हैं। यहां पर सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, इस कारण मैं कहूंगा कि इनकम के ऊपर फिर भी अगर आप फोकस करते हैं, कमाई पे फोकस करते हैं, अपने काम पे करते हैं तो फायदा मिल सकता है। और खास तौर पे ऐसे समय में जो लोग कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड हैं, कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, इंटीरियर डिजाइनिंग का काम करते हैं, आपके लिए सिचुएशन फिर भी ज़्यादा प्रॉफिटेबल है, फेवरेबल है। लेडी लक का साथ जो है वो आज के दिन मिल रहा है, जिसके कारण काफ़ी अटके काम जो थे वो आपके स्मूथली हो सकते हैं। यहीं पे ससुराल पक्ष जो है उसका भी सपोर्ट होना, उनका इन्फ्लुएंस होना, उसके कारण काफी आपके काम जो हैं वो बिना कुछ कहे ही पूरे हो सकते हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। फिर बात करते हैं कन्या राशि की। तो आपके लिए चंद्रमा आ चुके हैं सिक्स्थ हाउस में, शेम तारा का साथ अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स है, हंड्रेड परसेंट पॉजिटिविटी के साथ में दिन को गुजारने का मौका मिल रहा है, जिसके कारण चाहे यात्रा कहें सुखद, शानदार, जबरदस्त रहेगी। कमाई की बात कही जाए तो आज के दिन सफलता आके कदम चूमने वाली है। जो भी प्रयास करते हैं, चाहे यंगस्टर्स हैं, नौकरी पेशा है, व्यापारी है, इस समय में अपने प्रयासों का हंड्रेड परसेंट रिवॉर्ड आपको मिलने वाला है। यहाँ पे ये भी कहूँगा कि कोई कॉन्फ्रेंस में या फिर कोई क्लास में अगर आप जा रहे हैं तो वहाँ पे भी आपको रिस्पेक्ट मिलने वाली है। यंगस्टर्स जो रिलेशनशिप में जाना चाहते थे, प्रयास कर रहे थे, अपने प्यार को जाहिर करना चाहते थे, इस समय में कोशिश कीजिएगा, आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट यहाँ पे अप्रूवल मिलने वाला है। सामने जो भी है जिनसे आप प्रेम करते हैं उनका इस समय में आपको हाँ ही मिलेगा। यहाँ पे चाहे सांसारिक सुख सुविधाओं की बात कही जाए, पारिवारिक जीवन में साथ सुख समर्थन की बात कही जाए, तो वो सभी चीजें इस समय में आपको मिलने वाली हैं। और हेल्थ वाइज इस समय में परेशानियों से बहुत ही ज्यादा दूर आप रहने वाले हैं। यहाँ पे कोई भी तरीके से हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स कहें या ये कहें गर्मी की मार जो है वो आपको नहीं मिलेगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर एट। फिर बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि के लिए राशि भाव से चंद्रमा फिफ्थ हाउस में विराजमान है। साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन देखी जाए तो 60% सपोर्टिव है और ऐसे समय में ये कहूंगा कि बिना बात की टेंशन आप पर ज्यादा हावी हैं। किसी ने कुछ कह दिया, अब उसको सोच रहे हैं, विचार रहे हैं, बहुत ही ज्यादा यहां पे अपने आप को आप व्यस्त कर रहे हैं और जिसके कारण जो सामने काम थे, जो फायदा मिल सकता था, उससे अपने आप को वंचित रख लेंगे। यहीं गर्भवती महिलाएं अपनी हेल्थ पे इस समय में ज्यादा ध्यान दीजिएगा। छोटी मोटी परेशानी जो आसपास के लोग कहते हैं अरे नहीं ये तो कॉमन है, ये कॉमन दूसरों के लिए हो सकती है पर आपके लिए नहीं होगी। इसके लिए थोड़ा सा भी आपको अजीब लगे तो जल्द से जल्द अपने डॉक्टर का परामर्श जरूर लीजिएगा। ऐसे समय में कोई भी यात्रा करने वाले हैं तो इस यात्रा से परहेज कीजिएगा, वरना इस यात्रा से सिर्फ और सिर्फ आपको दुर्घटना मिलने वाली है, नुकसान मिल सकता है, अनएक्सपेक्टेड खर्चे सामने आ सकते हैं। अब चीज को पॉजिटिव बनाने की जब बात की जाए या ये कहा जाए तुला राशि आज के दिन को पॉजिटिव कैसे बना सकती है, तो ऐसे समय में इस बात का जरूर ध्यान दीजिएगा कि आज के दिन कोई चमकीला पेपर हो, येलो कलर का हो सकता है या फिर येलो कलर का कपड़ा हो सकता है, तो इसके अंदर चावल को बांध करके एक नारियल के साथ में कोई भी आसपास में मंदिर होता है तो वहां पर आप रख करके आ जाइएगा। ये कहा जाए वहां पे जो गरीब हैं या फिर कोई ज़रूरतमंद इंसान दिखता है तो उसके हाथों में दे करके आ जाइएगा। ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिटेबल या ये कहा जाए सकारात्मक सिद्ध हो सकता है। ऐसे समय में जो गृहिणी है, खास तौर पे आपको ध्यान रखने की ज़रूरत ज़्यादा है कि बच्चों के साथ में इस समय में किसी ना किसी बात को लेकर गर्मा गर्मी जो ज़्यादा हो रही थी वो अपनी सीमा को लांघ बैठेंगे, कुछ ऐसा कह बैठेंगे जो आपको स्वीकार्य ना हो, जो आपके लिए या ये कहा जाए आपको बहुत ही ज़्यादा खराब महसूस करा सकती है। तो इसके लिए बहुत ज़्यादा संभल करके, बहुत सोच समझ करके इस समय में बातें कीजिएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। फिर बात करते हैं वृश्चिक राशि की, तो आपके लिए फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। सिचुएशन ओवरऑल देखी जाए तो 70% सपोर्टिव है, पर ऐसे समय में कुछ बातों का विशेष ध्यान रखने की जरूरत है। सबसे पहले माताजी से और पिताजी से विरोध इस समय में देखने को मिल सकता है। अगर आप गृहिणी हैं तो मान करके चलिए कि इस समय में सासू माँ के साथ में किसी ना किसी तरीके से परेशानी तो सामने आनी ही है। आप 100 अच्छे काम करते हैं, एक खराब काम करके देखिए, उस एक खराब काम के लिए ही इस समय में आपको डांटा भी जाएगा और ये कहा जाए कि मनमुटाव जो है वो बढ़ जाएगा। यहां पे अगर कोई भी प्लानिंग आप करके आगे बढ़ने वाले हैं, रिस्क लेने की कोशिश कर रहे हैं, ये कहा जाए कि बहुत ही ज़्यादा कहीं पे कैपिटल इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो सीधे तौर पे कहूंगा अभी के लिए इस चीज़ से दूरी बना करके रखें, क्योंकि आप दूसरों से इन्फ्लुएंस होकर के आगे बढ़ रहे हैं और दूसरों का इन्फ्लुएंस जो है वो आपके लॉसेज में हाथ नहीं बटाएगा, वो आपके लॉसेस को वापस से रिकैलिब्रेट नहीं करेगा, जिसके कारण नुकसान तो आपका है, फायदा हो तो सब अपना अपना शेयर लेने आ जाएंगे, अपनी अपनी वाहवाही लेने आ जाएंगे। तो इसके लिए ध्यान रखना जरूरी है। व्यापारी वर्ग खास तौर पे ऐसे समय में अगर कोई लीगल नोटिस आपके पास में आता है तो आप बहुत ज़्यादा घबरा सकते हैं। ये कहा जाए कि एक बार के लिए यहाँ पे क्या करना है क्या नहीं करना, वो सेंस आपसे छीन लिया जा सकता है। मैं यही कहूंगा कि अगर ऐसी कोई परिस्थिति सामने आती है तो अपने आप को काम रख करके आगे बढ़ना जरूरी है और इस प्रॉब्लम को डीले करके कुछ समय बाद में, या ये कहा जाए कल के दिन अपने किसी लॉयर से मिल करके इसका आप तोड़ निकाल सकेंगे। पर आज के दिन दबाव कहा जाए, डर कहा जाए, ये हावी रहने ही वाला है। पारिवारिक तौर पे भी काफी लोगों से मनमुटाव जो है वो देखने को मिलेगा, पर यहां पर सबसे ज्यादा मैं कहूंगा जो 70% सपोर्ट मिल रहा है वो फायदेमंद जो है वो यंगस्टर्स के लिए जो स्पोर्ट्स फील्ड से जुड़े हैं, वो उनके लिए है जो इस समय में चाहे कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, लॉयर्स हैं, वकील, या ये कहा जा सकता है किसी भी तरीके से जुडिशियल सिस्टम से जुड़े हैं तो आपके लिए काफी ज्यादा सकारात्मक आज का दिन रह सकता है। यहां पे ये कहें कि दिमागी घोड़ों का दौड़ना, बहुत ही ज्यादा क्विक थिंकिंग इस समय में आपके साथ में देखने को मिल सकती है, जिसके कारण ही आप अपने आप को प्रॉब्लम से बाहर निकाल पाएंगे। यहां पर रेड कलर का इस्तेमाल करना आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है आज के दिन। तो शुभ अंक रहेगा नंबर वन। फिर बात करते हैं धनु राशि की। आपके लिए चंद्रमा थर्ड हाउस में है, संपत तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी सेवन डॉट्स हैं। हंड्रेड परसेंट पॉजिटिविटी पूरे ही दिन देखने को मिलेगी, जिसके कारण शानदार इन्वेस्टमेंट, कमाई और शॉपिंग ये आज के दिन आने वाली है। ऐसे समय में यंगस्टर्स जो रिलेशनशिप का हाथ आगे बढ़ाना चाहते थे, ये कहा जाए कि अपना जो रिश्ता है वो माता-पिता के सामने लेकर के आना चाहते थे, तो ये आपके लिए सिचुएशन बड़ी ही पॉजिटिव बन रही है। यहां पर अप्रूवल मिलने की जो रेट है वो बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी। यहीं पे घर से ज्यादा बाहरी लोगों का समर्थन देखना, घर से ज्यादा बाहरी लोगों का इस समय में सपोर्ट आपको मिलता नजर आएगा। यहां पे यह भी कहूंगा कि कोई ज्वेलरी की खरीदारी हो या फिर कोई घर के अंदर मांगलिक कार्य हो, तो उसके लिए इस समय में साज सज्जा का सामान या फिर उनके लिए जो प्री रिक्विजिट आइटम्स होते हैं उनकी खरीदारी इस समय में आप करते नजर आएंगे। काफी ज्यादा इमोशनल भी होंगे और वहीं से यहाँ व्यापारी वर्ग को यहाँ फायदा भी अच्छा मिलने वाला है। अब नौकरी पेशा लोगों की बात कहें तो इस समय में सीनियर्स के आपको पूरी तरीके से समर्थन मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा। आपका कोई काम अटका है या ये कहा जाए कि बहुत पास में है अपने टारगेट को पूरा करने के लिए पर वो हो नहीं पा रहा, तो यहाँ पे सीनियर्स का सपोर्ट मिलने से ही आपका ये काम पूरा हो पाएगा, जिसके कारण आपको फायदा हो सकता है। यहाँ प्रमोशन के चांसेस तो नहीं बनेंगे, पर यह कह सकता हूं कि एग्जिस्टिंग प्रोफाइल के अंदर आपको अपने सीनियर्स का सपोर्ट मिलने से या अपनी ही प्रोफाइल में, अपनी ही पोजीशन में बेटर पे के ऑप्शंस मिल पाएंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। फिर बात करते हैं मकर राशि की। आपके लिए चंद्रमा आ चुके हैं सेकेंड हाउस में, पर यहां पे विपत तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। जो ओवरऑल सिचुएशन कही जाए तो आपके लिए 33% सपोर्टिव की बना रहे हैं और इसके कारण थकान, कमजोरी, आलस, माइग्रेन की समस्या, पैरों में दर्द, ये सभी चीजें इस समय में उठने वाली हैं। जिनका बहुत ज्यादा समर्थन करते थे, जिनके ऊपर अपना दिल दे बैठते थे, उन्हीं लोगों से दुश्मनी मोल ले सकते हो। ये कहा जाए वही लोग जो आपका पूरा का पूरा इस्तेमाल कर लिए हैं, अब इस्तेमाल करने के बाद में आपको साइड में छोड़ के आगे बढ़ने वाले हैं। ये कहीं ना कहीं मन को और मस्तिष्क को दोनों को ही बहुत ही ज्यादा दर्द देने वाला है। यहां पर बिना बात के खर्चों से बचकर के रहना है, तो वहीं आप क्या महसूस करते हैं, आप क्या इस समय में देख रहे हैं, उसकी आगे बढ़ करके किसी को भी बात बताने की जरूरत नहीं है, वरना ये कहा जाएगा कि जो आप कर रहे हैं उसका आप गिनाना का कोशिश कर रहे हैं, या फिर ये कहा जाए जो भी आपने मदद की है, आपने प्रयास किए हैं, उसके लिए अब आप अपना हक मांग रहे हैं। ऐसे में जिन लोगों के लिए इतना ज्यादा आपने प्रयास किया, जिन लोगों की आपने इतनी ज्यादा यूजफुलनेस अपने आप को प्रूव किया, वही लोग इस समय में आपका विरोध करेंगे, आपसे पूछेंगे कि किसके कहने पे कर रहे हो, और निंदा का शिकार आप बनेंगे।
ऐसे समय में अपने आप को मेंटली बहुत स्ट्रांग रखने की जरूरत है, फिर वो चाहे घर परिवार वाले लोग हों या बाहरी लोग हों। पर लोग इस समय में जिसे हम कहते हैं कि एहसान फरामोश होते हैं, वो इस समय में देखने को मिल सकते हैं, फिर वो चाहे आपके कलीग्स हों, आपके स्टाफ मेंबर्स हों, आपके घर वाले हों। इसके लिए बहुत बहुत ज्यादा इमोशनली अपने आप को स्ट्रांग रखना है। यहां पर खास तौर पे जो लिक्विड से रिलेटेड काम करते हैं, या ये कहा जाए शराब का जो काम करते हैं, ये कहते हैं जो शराब की दुकान चलाते हैं, फैक्ट्री चलाते हैं, आपके लिए आज का दिन फिर भी प्रॉफिटेबल सिद्ध हो सकता है। ये कहा जा सकता है कि अच्छी सेल्स होने से आपको फायदा मिलने वाला है। जो भी रेस्टोरेंट और होटल चलाते हैं, आपके लिए आज का दिन बड़ा ही फायदेमंद सिद्ध होने वाला है। ये जो 33% सपोर्ट है, ये इस समय में आपके लिए पॉजिटिविटी लेकर के आने वाला है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 4। फिर बात करते हैं कुंभ राशि की, तो आपके लिए राशि भाव में ही चंद्रमा है, विपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं, जो ओवरऑल सिचुएशन को इस समय में 80% आपके लिए पॉजिटिव बना रहे हैं। अब ऐसे समय में लक का सपोर्ट पूरा मिलेगा, जो भी काम कर रहे हैं उसमें शानदार सफलता मिलेगी। यहां कहा जाए कि घर परिवार का साथ मिल रहा है, ससुराल पक्ष आपकी मदद कर रहा है, ये सभी चीजें इस समय में जो भी फेवर में हो वो यहां पे देखने को मिलेगी। मन बड़ा पॉजिटिव रहेगा, ऑप्टिमिस्टिक ज्यादा रहेंगे, चीजों के अंदर पॉजिटिव माइंडसेट जो है वो आपको आगे बढ़ने में ज्यादा मदद करेगा और इसके कारण मेहनत जो करोगे उसका आपको परिणाम जल्द से जल्द देखने को मिलेगा। हेल्थ वाइज कोई परेशानी नहीं है, पर इस बात का जरूर ध्यान देने की जरूरत है कि दिन के अंत होते होते कहीं ना कहीं अपने लाइफ पार्टनर के साथ में, अपने बच्चों के साथ में किसी छोटी सी बात को लेकर बहस उत्पन्न हो सकती है। अब इसके लिए नींद ना आए, बहुत अनरेस्टलेस महसूस करें, ये देखने को मिलेगा। ये दिन के अंत की बात है, पर ओवरऑल जो दिन है वो पॉजिटिव है। इसके अंदर मैं यही कहूंगा कि अपनी मेहनत को आगे बढ़ाते चले जाइए, क्योंकि लक का सपोर्ट मिलने के कारण अच्छी कमाई भी हो जाएगी, लोगों का साथ समर्थन भी मिलेगा। मैं ये कह सकता हूं कि कोई सपना था कि ऐसे लोगों से मिलना चाहता हूं, ऐसे किसी स्टेटस के इंसान के साथ में जुड़ना चाहता हूं, तो वो इस समय में आपका प्रयास करोगे तो सफल हो जाएगा। यंगस्टर्स जो स्पोर्ट्स फील्ड से जुड़े हैं, इस समय में सिलेक्शन कमेटी के अगर आने से आपका कोई टूर्नामेंट हो रहा है, या ये कहा जाए आपके टूर्नामेंट में अगर कोई ऐसे उपस्थिति देखने को मिल जाती है, तो मान करके चलिए कि आज के दिन आपका सिलेक्शन पक्का है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 2। आइए बात करते हैं मीन राशि की, और मीन राशि के लिए राशि भाव से ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा विराजमान है, संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 38 डॉट्स हैं, जो ओवरऑल सिचुएशन यहाँ पे 75% तो आपके लिए सपोर्टिव बना रहा है, पर 25% नेगेटिविटी देखने को मिलेगी, जिसके कारण कोई भी अगर यात्रा कर रहे हैं तो इसमें दुर्घटनाग्रस्त होने की संभावनाएं कुछ ज्यादा रहेंगी। डर और बेचैनी आप पर हावी रहेगी। तो वहीं पे काम अच्छा हो रहा है, कमाई अच्छी हो रही है, पर असंतुष्टि यहां पर आपको घेरे रखेगी।
काम हो गया, मेहनत हो गई, अच्छी परिणाम आपको देखने को मिल गए, शानदार यहाँ पे कमाई भी हो गई, लोग प्रशंसा कर रहे हैं, पर खुद ही खुद से नाराज इस समय में आप नजर आने वाले हैं। बिना बात के खर्चे खुद अपने ऊपर ले लेंगे, दूसरों को शो ऑफ करने के चक्कर में खुद का नुकसान कर बैठेंगे। और ऐसे ही समय में काफी बड़े ओहदे पे जो लोग होते हैं उनके साथ में इस समय में आप दुर्व्यवहार कर सकते हैं, या ऐसा कहा जाए कि कुछ ऐसा कह सकते हैं मस्ती मजाक में जो सामने वाले को पसंद ना आए और वहां पे आपकी हाथों हाथ उसी समय बेइज्जती हो जाए। तो इसके लिए बहुत सोच समझ करके शब्दों का चयन करते हुए आगे बढ़ना है, अपने मन पर इस समय में काबू बनाए रखना है। अगर हो सके तो उपाय के तौर पे शाम के समय, या सबसे बेहतर है सुबह के समय, एक घर के अंदर अगर आपके पारद शिवलिंग हो या फिर स्फटिक के शिवलिंग हो तो उनके ऊपर अभिषेक करके फिर अपनी यात्रा या फिर ऑफिस के लिए निकलिएगा तो बेहतर रहेगा। और अगर ऐसा नहीं हो सकता है तो आज के दिन जो हनुमान चालीसा है, गाड़ी में चलाते हैं, गाड़ी चलाते समय सुन सकते हैं, या घर के अंदर मंदिर है तो मंदिर में एक बार बैठ करके कम से कम ग्यारह बार हनुमान चालीसा पढ़ सकते हैं। और अगर ऐसा भी नहीं हो सकता तो ट्रेन में चल रहे हैं, किसी भी तरीके से यात्रा कर रहे हैं तो ईयरफोन्स लगा करके उसमें लगातार आप सुन सकते हैं। तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर सिद्ध हो सकता है। ये कहा जाए जो मन मुटाव है या बड़े लोगों से जो शत्रुता इस समय में मोल ले सकते थे उससे आप बच जाएंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब हम बात कर रहे हैं विशेष उपाय की, यानी कि घर में जो आपकी पीली सरसों है ऐसे ही किचन में पड़ी रहती है, उससे आप क्या कर सकते हैं। धन कमाने के लिए लोग कई टोटके अपनाते हैं, कई उपाय करते हैं, लेकिन कई बार कामयाब नहीं हो पाते। पीली सरसों को लोग आमतौर पर किचन में इस्तेमाल करते हैं। किचन के अलावा अगर बात की जाए तो इसके कई कामों में इस्तेमाल किए जा सकते हैं। धन लाभ के लिए पीली सरसों के जो उपाय हैं वो बहुत ही ज्यादा असरदार हैं। आज ऐसे ही कुछ उपाय मैं आपको बता रहा हूं जिनसे आपको लाभ मिल सकता है। सबसे पहला उपाय, अगर आपके घर में धन की कमी रहती है तो पीली सरसों को घर में आपको छिड़कना चाहिए है, यानी कि बिखेरना चाहिए है। इसकी शुरुआत घर के पूजा स्थान से करें और पीली सरसों के इस छोटे से उपाय से घर की नेगेटिव एनर्जी खत्म हो जाती है, धन को लेकर के आ रही बाधाएं दूर हो जाती हैं। दूसरा उपाय, गुरुवार के दिन अपने घर के मुख्य द्वार पर गंगा जल से आपको शुद्ध करना है सबसे पहले अपने घर के मेन गेट को। उसके पश्चात पीली सरसों के कुछ दाने और कपूर को पीले कपड़े में बांध करके अपने घर के मेन गेट पर लटका देना है अंदर की तरफ। ये छोटा सा उपाय करना है और धन से जुड़ी समस्याओं का समाधान आपको मिल सकता है। तीसरा उपाय, अगर धन से जुड़ी समस्या बराबर बनी रहती है तो पीली सरसों के कुछ दाने हाथ में लीजिए, यानी कि अपने राइट हैंड में लीजिएगा, और जो घर के मुखिया हैं यानी कि हेड हैं उनके घर ऊपर से आपको उतारना है और घर से बाहर ये जो छोटे से आपने दाने लिए थे इनको फेंक देना है। इस छोटे से उपाय से धन से जुड़ी हर समस्या का समाधान आपको धीरे-धीरे मिलने लग सकता है।
ये कुछ बड़े ही असरदार और बहुत ही कारगर उपाय आज मैं आपको बताया हूं पीली सरसों से जुड़े हुए। तो अवश्य ही इनको करके देखिएगा, अपना करके देखिएगा और आपके जीवन में धन से जो जुड़ी समस्याएं हैं उनसे आपको राहत अवश्य ही मिल सकती है। हमेशा की तरह प्रार्थना आप सभी के लिए यही करता हूं कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।